दोस्तों, आप सभी को diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैं हूं RARA और आज मैं जो ये makeup look आपको दिखा रही हूं इसे आपके साथ शेयर करने वाली हूं कि मैंने diwali पर मेरा ये जो एक्चुअल makeup look है diwali के दिन मैंने यही किया था। तो दोस्तों बस मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैंने एक दो पिक्चर्स पोस्ट की थी तो वो आपको अच्छी लगी, इस वजह से मैंने इसे रिकॉर्ड कर लिया था। तो देखते हैं कि मैंने ये सिंपल सा makeup look कैसे किया है और अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी इसे किसी फेस्टिवल या फिर वेडिंग फेस्टिविटी में कर सकते हैं, किसी की wedding party में। बहुत ही आसान है एंड इस पर आप बहुत ही सिंपल ज्वेलरी कैरी करेंगे तब भी ये अच्छा लगेगा और हर एक स्किन टोन पर इस तरीके का makeup look परफेक्ट लगता है। तो चलिए देख लेते हैं। और कुर्ती जो पहनी है ये आ, मैंने पिंक कलर की कुर्ती पहनी है। वैसे ये मेकअप रेड पर भी बहुत अच्छा जा रहा था। और आ, ये जो कुर्ती है मैंने मीशो से परचेज़ की थी दोस्तों। एंड झुमकी का हॉल देखना है तो आप मेरे चैनल पर चेक करिएगा। चलिए मेकअप स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं मेरे फेस को मॉइस्चराइज कर रही हूँ Lakme 9to5 moisturizer से और ये मैटिफाइंग moisturizer है। आप देख सकते हैं मैं आंखों के आसपास और चेहरे यानी कि मुंह के आसपास ज़्यादा moisturizer लगाऊंगी, जिससे कि एक्स्ट्रा ड्राइनेस जो होती है ना मुझे यहीं पर होती है और फिर मेकअप ख़राब होने लगता है। बाकी तो टी जोन एरिया पे मैं बहुत कम moisturizer लगाती हूँ। और उसके बाद मैं लगा रही हूँ foundation. ये लैक्मे एब्सोल्यूट के foundation है, एक 3D matte foundation है और दूसरा जो है वो है इंटेंस वाइट। और ये एब्सोल्यूट रेंज के परफेक्ट शेड हैं। मैंने दोनों के ही शेड जो है मेरे चैनल पर आपको हॉल वीडियो में दिखाए थे, शेड नंबर वन लिए हैं। और एक का थोड़ा सा डार्क है, एक का थोड़ा सा लाइट है, तो दोनों को मिक्स करके बहुत अच्छा foundation बेस जो है वो बन जाता है मेरा। एंड साथ ही मैं आपको बस एक चीज़ बोलूँगी कि जब भी आप foundation अप्लाई करें ना उसको बढ़िया ब्लेंड करें। जितनी अच्छी आप ब्लेंडिंग करेंगे उतना ही अच्छा foundation का लुक आता है दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूँ 3D foundation जो है ना उसका शेड मैंने लिया है वार्म बेज और इंटेंस जो स्किन कवर SPF 20 के साथ है ये है शेड नंबर वन। तो इनको मिलाकर बहुत बढ़िया जो बेस्ट बेस है वो मुझे मिल गया है। अब मैं इसे सेट करने वाली हूँ Eleanor के कॉम्पैक्ट से और ये पाउडर foundation भी है और ये ना बहुत अच्छा बेस देता है, बिल्कुल स्टूडियो फिक्स जैसा लुक लगता है इसका। और मैं आपको एक चीज़ कहूँ, मैंने ना ट्रिप पे इसको ठंडक में नैनीताल में भी यूज़ किया था, तो इससे मेरे फेस पे बिल्कुल ड्राइनेस नहीं आई। इनफैक्ट मेरी फ़ोटोग्राफ्स बहुत अच्छी आई, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बहुत अच्छा लगा। और मैंने वहाँ पे मेकअप सेटिंग स्प्रे भी यूज़ नहीं किया था, तो मैं अब करंटली इसे यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। थाउजेंड रुपीज़ इसका एमआरपी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मैं जो कॉम्पैक्ट होता है ना उसको अप्लाई करती हूँ, जिससे कि मुझे बहुत सटीक बेस मिल सके। अगर फेस का बेस अच्छा होता है ना दोस्तों, तो आपका मेकअप का जो लुक है वो अपने आप चेंज हो जाता है। और मैंने Eleanor के कॉम्पैक्ट का जो वीडियो है वो आपके साथ शेयर किया था, उसका रिव्यू शेयर किया था, तो वो आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी वीडियो का। एंड ये आप देखिए मैंने इसको लगाया है अच्छे से, तो जितना हो सके उसको रगड़ करके ना लगाएं, ब्लेंड, अगर ब्लेंड करेंगे अच्छे से और उसको डैब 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 करके लगाएंगे, प्रेस करके, तो ज़्यादा देर तक टिकता है और मेकअप बिल्कुल भी केकी नहीं होता। और गर्दन पर आप इस तरीके से लगा सकते हो। फेस के साथ नेक को कभी ना भूलें दोस्तों, ये बहुत बहुत अच्छा लुक देता है। उसके बाद मैं लैक्मे एब्सोल्यूट की स्पॉटलाइट आई शेडो पैलेट ले रही हूँ एंड ये आई शेडो पैलेट है सन डाउनर एंड इसका जो शेड मैं ले रही हूँ ना, जो सबसे खूबसूरत शेड है वो है राइजिंग, जो कि न्यूड शेड है और ये ना बहुत अच्छा लगता है। और मैं आई शेडो को मोस्टली फिंगर से ही ब्लेंड करती हूँ जल्दी जल्दी ही। तो आप देख सकते हैं यहाँ कितने बढ़िया तरीके से ये perfect nude eye shadow look मुझे मिल रहा है। और इसी के साथ में आ, मैं आपको बताऊं, अगर आप ब्रश से भी लगाना चाहो तो ब्रश से भी आप लगा सकते हो। बेसिकली मैं अभी ब्राउ बोन एरिया को हाईलाइट कर रही हूँ, तो उसके लिए मैं डाउन शेड ले रही हूँ, डी ए डब्ल्यू एन। तो शेड नेम पैलेट के पीछे लिखे होते हैं और ये भी शिमरी है एंड बहुत ही कमाल का लगता है दोस्तों। तो देख सकते हो आप 12 ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ नाइन नाइन्टी फाइव रुपीज़ की न्यू लॉन्च है ये प्रोडक्ट। और अब इसके अलावा मैं थोड़ा सा ये सेम शेड ले रही हूँ राइजिंग, और इससे ना लोअर लैश लाइन जो होती है उसके थोड़ा सा उसको ब्राउनिश कर रही हूँ because वो बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा आंखों की जो डेफिनेशन है वो बिल्कुल क्लियर दिखने लगती है और एक्स्ट्रा जो गिर जाता है फेस पर उसको मैंने ब्रश से हटा करके कॉम्पैक्ट की सहायता से फिर से अंडर आई एरिया को सेट कर दिया है। तो ये देखिए आप, आंखों का लुक जो है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा होगा दोस्तों। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट करके। तो इसका जो शेड मैं यूज़ कर रही हूँ ये है सालसा, गोल्डन शेड है ये और बहुत ही प्यारा सा न्यूड लुक देता है, तो आप देख सकते हो। और मैंने इसी का ब्रश यूज़ कर लिया है इसके लिए, आप चाहें तो क्यूटिप भी यूज़ कर सकते हैं। एंड कितना ये बढ़िया लुक दे रहा है यहाँ पर आपको मैं दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से ब्लेंड करने के बाद वापस से ब्रश से हटा दीजिए। अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ शुगर की ये zero one Jerry brown brow shaper और ये three in one arc arrival brow shaper है। इसके ब्रश की सहायता से क्लीनिंग करते समय, क्योंकि कुछ फाउंडेशन लगा रह जाता है ना जब कॉम्पैक्ट वगैरह अप्लाई करते हैं, तो इसकी क्लीनिंग के समय आपको खुद ही पता चलेगा कि नेचुरल सा लुक तो ऑलरेडी मिल जाता है, लेकिन अगर आपको अपने मेकअप को बेहतरीन और बढ़िया नेचुरल फ्लॉलेस दिखाना है तो सबसे पहले आप अपने आईब्राउज पर ध्यान दें।
उनको बिल्कुल नेचुरली फिल करें, बहुत ज़्यादा डार्क ना करें। कई बार फ़ोटोग्राफ्स के लिए आप डार्क कर सकती हैं, लेकिन अगर आपको फेस्टिवल पे, वेडिंग पार्टी में लोगों के सामने जाना है तो भाई नेचुरल ही रखिएगा। और फिलिंग आप जितना नेचुरली, जितना पेशेंस के साथ करेंगी, एक से डेढ़ मिनट लगता है, लेकिन उतना ही बढ़िया लुक आएगा। अगर आप चाहें तो अपने आईब्राउज़ का शेप जो है वो पहले ड्रॉ कर सकती हैं, उसके बाद जो है बना सकते हैं। जिनको घनी आईब्राउज ऑलरेडी मिली हुई हैं उनका तो भाई क्या कहना, लेकिन जिनके मेरे जैसे हल्के आईब्राउ हैं उनके लिए थोड़ा ज़रूरत है धीरे धीरे फिलिंग की, ताकि नेचुरल सा लुक मिले। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। वैसे तो मार्केट में आजकल बहुत बहुत कलर के प्रोडक्ट अवेलेबल है आईब्राउज़ के लिए भी, brown, grey, black, in fact लोग कलर्ड भी इस्तेमाल करते हैं, बट वो डिफरेंट makeup look के लिए। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा सा लुक आया है। और अगर आप चाहें तो ब्राउ मस्कारा भी इस्तेमाल कर सकती हैं, उससे और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है इनकी सेटिंग और अच्छ-, अच्छे लगने लगते हैं ये। तो यहाँ पर मैंने इनको परफेक्ट तरीके से ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंडिंग इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट. और अब इसके साथ में मैं अप्लाई करने वाली हूँ मस्कारा, और ये मस्कारा ना मेरी आई लैशेज़ को क्लीन करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। Benefit का they are real mascara. Eye shadow गिर ही जाता है थोड़ा बहुत दोस्तों, भले ही ब्रश से लगाइए या फिर लगाइए आप फिंगर से। उसके बाद मैंने पीच फिज ये शेड लिया है ग्लिटर का, और ये टीएस का प्रेस्ड ग्लिटर है। आप यहाँ देख लीजिए कितना बढ़िया इसका लुक आता है। ये वाला आई मेकअप ना मैंने मीशो कुर्ती का जो हॉल शेयर किया था ना, मीशो की मोस्ट ब्यूटीफुल कुर्ती जो मैंने शेयर की थी, तो उसमें यूज़ किया था। तो आपने मुझसे पूछा था कि आप मुझे बताइए कौन सा मैंने आई मेकअप प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, तो कुछ कुछ तो मैंने ऐसे यूज़ किए थे। और ये एक ऐसा आई शेडो और आई ग्लिटर है जो हर एक ड्रेस पर जाता है, हर एक स्किन टोन पर कॉम्प्लीमेंट करता है। क्योंकि इस मेकअप को करने के बाद मैंने चार से पाँच ड्रेसेस चेंज की थी एंड हर कलर की ड्रेस पे ये बहुत खिल रहा था, भले ही रेड हो, पिंक हो, ब्लू हो, ब्लैक हो, पीच हो, ऑरेंज हो, कोई भी शेड हो, और किसी भी कलर की लिपस्टिक इस makeup look पे बहुत अच्छी लगेगी। इनफैक्ट न्यूड पे न्यूड बहुत अच्छी लगती है, बट आप रेड लगाएंगी, पिंक लगाएंगी या फिर आप मरून लगाएंगी तो भी अच्छी लगेगी। इनफैक्ट आप ब्लैक लिपस्टिक भी ट्रेंड में है, ब्लैक भी लगाना चाहें तो लगा सकती हैं दोस्तों। और अब इसके साथ में अब मैं यूज़ कर रही हूँ hoola bronzer, और ये Benefit का ब्रॉन्ज़र है। इससे फेस के जो फीचर्स हैं ना वो बिल्कुल शार्प हो जाते हैं, अच्छा सा एक लुक मिल जाता है। क्योंकि मेरा फेस अभी बिल्कुल फ्लैट लग रहा था, लेकिन अभी आप देखेंगे इसमें ना थोड़े थोड़े फीचर्स जो है वो उभरे हुए नज़र आएंगे। और फेस को मुझे तो मैटी लुक देना पसंद है, बहुत सारे लोगों को ग्लॉसी और शिमरी लुक पसंद होता है, मुझे वो थोड़ा कम पसंद है मेरे फेस पर। I don't know why, maybe मेरा फेस थोड़ा सा टी जोन एरिया ऑयली है, बट कोई बात नहीं दोस्तों। तो ये bronzer मैंने थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लगा लिया है, लेकिन अब इसको लगाने के बाद मैं ब्लेंडिंग करने वाली हूँ बड़े से पाउडर ब्रश से। इसको बहुत सॉफ्ट एंड लाइट कर लूँगी। तो यहाँ पर आप इसके फीचर्स फेस के क्लियर देख पा रहे हैं। और अब मैं Colorbar का चीक इल्यूजन ब्लश यूज़ कर रही हूँ, स्कारलेट प्लम। यहाँ देखिए आप चीक्स बिल्कुल सॉफ्ट पिंक हो गए एंड बहुत अच्छे लग रहे हैं। नोज़ भी थोड़ी सी पिंकिश कर ली है मैंने और चिन पर भी अप्लाई कर लिया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं पूरे फेस पर ऑलमोस्ट मैं ब्लश यूज़ करती हूँ, लेकिन वो थोड़ी देर बाद ब्लेंडिंग के बाद इतना बढ़िया लगता है और एक्सेस को ब्रश की सहायता से तुरंत हटा देती हूँ। अब मैं Colorbar का जो ये glitter me all next word disco powder है ना, ज़ीरो ज़ीरो टू फ्लैश कार्ड, ये यूज़ कर रही हूँ एज अ हाइलाइटर और इसको मैं फिंगर की सहायता से लगा करके और ब्रश से रिमूव कर रही हूँ। मुझे बहुत सॉफ्ट सा शाइन चाहिए, लेकिन बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लुक में, इसलिए मैं इसको तुरंत तुरंत रिमूव कर रही हूँ। तो बस मुझे मिल गया है परफेक्ट लुक। अब मैं लैक्मे आइकॉनिक का ये fine tip liner pen use कर रही हूँ एंड ये काफ़ी काफ़ी अच्छा है। जो लोग लाइनर लगाना चाहते हैं उनके लिए ये अच्छा है, beginners के लिए अच्छा है फाइन टिप लाइनर। और ये वाले लाइनर जो है वो मेसी नहीं होते और इनसे जैसा भी लुक आप बनाना चाहो लाइनर का वैसा बहुत अच्छे से ड्रॉ हो जाता है। और इसको ना टीनेजर भी अपने लिए ले सकते हैं अगर उन्हें लाइनर लगाना सीखना है तो। तो पेन लाइनर सबसे बेस्ट होते हैं। बहुत ज़्यादा मैं मोटा नहीं करने वाली हूँ लाइनर के लुक को। तो देख सकते हैं आप कितना बढ़िया इसका लुक आया है दोस्तों। एंड मुझे लगता है कि अ, इस आई शेडो पर आईलाइनर अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने अप्लाई किया है। अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं और बाकी तो आपकी मर्ज़ी है। और आप इस पे जूड़ा भी बना सकती हैं makeup look पे, या फिर आप अच्छे से अपने बालों को खोल सकती हैं। तो दोस्तों ये काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करने वाला मेकअप है हर एक स्किन टोन को। और अच्छे से लाइनर लगाएं पेशेंस के साथ, ऐसा ना हो कि आप एक, जैसे कि मेरे साथ हमेशा होता है, एक लाइनर बढ़िया लग जाता है, एक में थोड़ा दिक्कत होती है तो उसको सही करने में समय लग जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो जितना हो सके समय लीजिए लाइनर के लिए, एक से डेढ़ मिनट कम से कम, तब जा कर के परफेक्ट लाइनर लग पाता है। और अब मैं लगा रही हूँ ये मस्कारा, ये Estee Lauder का मिनी मस्कारा है, आप यहाँ देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से। आप कोई भी मस्कारा ले सकते हो, ब्लैक सिंपल। और आप ना इस पे अगर चाहो तो कोई अ, मेरे मेरे सजेशन में आप अगर नकली पलकें लगाती हैं फॉल्सीज तो बहुत अच्छा गेटअप आएगा आपका। ना तो मैं लगाती हूँ ना ही लगा पाती हूँ अभी, क्योंकि प्रैक्टिस ही हर इंसान को परफेक्ट बनाती है। मुझे तो अभी आती ही नहीं है उनको लगाना, ना ही मैंने कभी इस्तेमाल की हैं। लेकिन अगर आप करती हैं, करना चाहती हैं तो ज़रूर लगाइएगा, आपकी आँखों का मेकअप बहुत ही अच्छा लगेगा। सो ये देख सकते हैं। और मैं मस्कारा बहुत ही पेशेंस के साथ लगाती हूँ, जिससे कि मेरी आँखों का जो लुक है वो बहुत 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 अच्छा लगने लगता है एक टाइम बाद। स्पेशली मुझे फ़ोटोग्राफ्स में मेरा फेस अच्छा चाहिए होता है, इसलिए पेशेंस के साथ मस्कारा लगाएं। आप हो सके तो दो कोट अप्लाई करें। अभी मैं लोअर लैशेस पर ये मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि मेरा आँखों का जो लुक है वो नेचुरल सा दिखाई दे। और अगर लोअर लैशेस पे आप मस्कारा अप्लाई नहीं करेंगी तो आंखें थोड़ी आ, कम कम खूबसूरत लगती हैं, मतलब उनमें प्रॉपर वाला लुक नहीं आता है। इसीलिए लोअर लैशेस पर मस्कारा अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है। देख लीजिए दोस्तों, आपको खुद ही समझ आ जाएगा। और इसके बाद अब मैं लिप कलर अप्लाई करने वाली हूँ और ये है मैक रूबी वू, क्योंकि मुझे इस पर रेड ड्रेस पहननी है या पिंक पहननी है तो ये सब पे जाएगा। और मैं ये लिपस्टिक बहुत थोड़ी सी बस मेरे लिप्स के बीच साइड में लगा रही हूँ और इसको मैं ना फिंगर से ब्लेंड करने वाली हूँ उसके बाद, ताकि मुझे गेटअप बहुत ही नेचुरल सा मिले। और ये आप देख सकते हैं बहुत सॉफ्ट एंड बहुत ही प्यारा सा गेटअप फेस का हो गया है। लेकिन अगर आप चाहें तो लिप्स को थोड़ा डार्क कर सकती हैं, जैसे कि मेरा ये जो अपर वाला जो लिप है ये थोड़ा सा कम पिगमेंटेड लग रहा है, तो मैं लिपस्टिक को वापस से धीरे धीरे अप्लाई कर रही हूँ। और बस बिंदी लगाने के बाद, ज्वेलरी पहनने के बाद, ड्रेस चेंज करने के बाद मेकअप जो है ऑटोमेटिकली अच्छा लगने लगेगा। आप अगर इस पर अच्छी हैवी ज्वेलरी पहनेंगी तब भी अच्छी लगेंगी, कुछ नहीं पहनेंगी तब भी ज्वेलरी में तब भी अच्छी लगेंगी। तो ये देखिए मैंने अपनी कानों में झुमके पहने हैं और ये मैंने अमेज़ॉन हॉल में शेयर किए थे, आप चेक करिएगा मेरे चैनल पर। बाकी तो अभी मैं बैंगल्स पहनूंगी, तो आप मेरे पिक्चर्स Instagram पे चेक कर लीजिएगा। और अगर आपको मेरा ये makeup look अच्छा लगा है, पसंद आया है, ज़रूर बताइएगा। अभी मैं आपको दो लाइट में दिखा रही थी ना मेरे फेस को, अब मैं आपको सिंगल ट्यूब लाइट में दिखा रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं फेस का मेकअप और ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत ही लो लाइट में बहुत ही अट्रैक्टिव लगने वाला ये makeup look मैंने किया है। और एक्चुअली नेचुरल makeup look है ये, लाइक इसको आप कभी भी किसी भी पार्टी में कर सकती हैं। एंड uh, यदि वीडियो पसंद आया हो तो फॉलो करिएगा मुझे Instagram, Facebook पर एंड uh, मेरी वेबसाइट RARA T M dot com पर ज़रूर जाइएगा, मेरे अनदर वीडियो ज़रूर देखिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, मैं आपके कमेंट्स के रिप्लाई बहुत जल्दी करूंगी। Happy Diwali to all of you, lots of love from RARA.